नमस्कार, mudda aap ka लेकर मैं आकांक्षा हाजिर हूँ। किताबें करती हैं बातें, लेकिन किताबों को पढ़ना भी तो हमें आना चाहिए। निश्चित रूप से एक दौर था जब किताबों को पढ़ने की होड़ लगी होती थी, घर में बहुत सारी मैगजीन आया करती थी, लेकिन आज के समय में किताबें कहीं धूल खा रही हैं। आज हम इसी विषय पर बात करेंगे कि किताबों से हमारा मोह क्यों कम होता जा रहा है। और इस विषय पर बात करने के लिए आज बतौर मेहमान हमारे साथ जुड़ रहे हैं पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय से सहायक प्राध्यापक डॉक्टर गिरिजा शंकर गौतम जी। आपका बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार। हमारे साथ जुड़ रहे हैं लेखक अजय किरण अवस्थी जी, जो कि रचनाकार हैं, और साथ ही जुड़ रहे हैं आकाशवाणी के लाइब्रेरियन डॉक्टर बीरभान साहू जी। आपका बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार जी। आप तीनों मेहमानों का हम स्वागत करते हैं। और सबसे पहला सवाल डॉक्टर गिरिजा शंकर गौतम आपसे, क्योंकि आप टीचर भी हैं, तो आपसे जानना चाहेंगे आपको क्या लगता है क्यों आजकल के छात्रों की किताबों के प्रति रुचि कम होती जा रही है?
विद्यार्थियों की पढ़ने में और विशेष करके पुस्तक पढ़ने में और लाइब्रेरी जा कर के पढ़ने में फ़िलहाल अभी थोड़ा रुचि कम दिख रही है और उसके पीछे सामान्य तौर पर यही कारण मान लिया जाता है कि अब हमारे हाथ में मोबाइल है और हमारे पास इंटरनेट के माध्यम से हमारे पास चीज़ें पहुँच रही हैं।
हम्म।
लेकिन इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि अब हम ई जर्नल्स भी साथ में दे रहे हैं, ई बुक्स भी दे रहे हैं, ई चैनल्स जिस तरह से चल रहे हैं उस तरह से विद्यार्थी वहाँ पर तो जुड़ रहे हैं, लेकिन फ़िलहाल पेरेंट्स भी अब इसमें हैं, टीचर्स भी इसमें शामिल हैं और समाज भी शामिल है कि विद्यार्थियों को अब ग्रंथालय तक और पुस्तकों की ओर आकर्षित किया जाना चाहिए। रुचि थोड़ा सा ज़रूर कम हुई है, लेकिन उसके दूसरे रूप हमको देखते हैं जहाँ से विद्यार्थी ज्ञान अर्जन करते हैं।
जी, मतलब आपका कहना यह है कि डिजिटल फॉर्म में जो विद्यार्थी हैं वो रुचि ले रहे हैं बनिस्बत किताबों के, लेकिन किताबें ही वो पढ़ रहे हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। रचनाकार अजय किरण अवस्थी जी हमारे साथ हैं। अजय किरण जी, आपसे जानना चाहते हैं, लेखकों में कोई कमी नहीं आई है, लेखन कार्य निश्चित रूप से बहुत बढ़ा है, लेकिन पाठकों में ज़रूर कमी आ रही है, इस विषय पर आपका क्या मत है?
मेरा कहना है आकांक्षा जी कि लक्षणों पर नहीं, उसकी जड़ पर जाकर विचार करना चाहिए।
हम्म।
पहले किताबें छपती थी, एकमात्र प्रिंटिंग ही साधन था।
जी।
अब इंफॉर्मेशन के बहुत सारे साधन हो गए हैं।
हम्म।
एक बच्चे के पास इतने सोर्सेज से आ रही इंफॉर्मेशन, पहली बात कि वो डिजिटल हो गया है, हथेली में कैद मोबाइल से वो सारी दुनिया की खबरें ले रहा है।
जी। हम्म। हम्म।
दूसरी बात कि लेखकों में भी अंतर है, स्थानीय लेखक, राष्ट्रीय लेखक और विश्व स्तरीय लेखक।
जी।
आज एक पाठक को नेट पर एक क्लिक करने पर विश्व स्तरीय साहित्यकारों के साहित्य उपलब्ध हैं।
हम्म।
आज का लेखक क्या उन विचारों के स्तर पर लिख पा रहा है? अगर कंटेंट आपका अच्छा नहीं है या कंटेंट आप उस स्तर का नहीं ले जा पाते तो पाठक की रुचि घटनी है।
जी।
आज वो विश्व के महान साहित्यकारों को एक क्लिक में पीडीएफ में पढ़ रहा है और आप एक छोटी सी बात अगर लिख रहे हैं, अगर आपके कंटेंट में वो गंभीरता नहीं है, वो भाव नहीं है, वो रचनात्मकता नहीं है, या उस बराबरी को आप नहीं कर पाते, क्योंकि तुलना करता है ना व्यक्ति, एक पाठक तुलना करता है कि मुझे ये रचना इतनी गंभीर लग रही है, इतनी आकर्षक लग रही है, और एक लेखक की ये रचना इतनी सतही और साधारण लग रही है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
वो तुलना करके ये देखता है कि मुझे कौन सी चीज़ें पढ़नी चाहिए और इस कारण से नेट पर जा कर के वो बच्चा विश्व स्तरीय साहित्य ढूंढ लेता है। इसलिए प्रिंट मीडिया का बहुत ही ज़्यादा गिरावट आई है उसमें।
जी।
प्रिंट मीडिया इसलिए भी गिरा है कि डिजिटल मीडिया बहुत आगे हो गया है।
जी, किताबों की रचनात्मकता पे आपने बात की।
आज जी।
आ, हमारे साथ डॉक्टर बीरभान साहू जी जुड़े हुए हैं, लाइब्रेरियन हैं आकाशवाणी केंद्र रायपुर के। आ, सर, आपसे जानना चाहेंगे कि लाइब्रेरी की तरफ कितना रुझान होता है, कितनी किताबें पलटते हैं आजकल के विद्यार्थी?
आकांक्षा जी नमस्कार। और मैं पहले सुधारना चाहूंगा कि मैं सिर्फ वीरभान साहू हूँ, डॉक्टर वीरभान साहू नहीं हूँ।
जी नमस्कार। जी जी।
और मैं अपनी बात रखने के पूर्व ये कहना चाहूंगा कि अंधकार में सूरज बनकर सबको दे उजियारा पुस्तक, जब भी भटके सही दिशा से बने भोर का तारा पुस्तक, बने भोर का तारा पुस्तक।
हम्म। जी। हम्म।
अब पुस्तकों के संबंध में जैसे कि आज हम विचार करते हैं कि पढ़ने की जो रुचि है इसमें गिरावट आई है, तो ये सबको पता है कि आज के युग में जो ज्ञान का जो माध्यम है वो पुस्तक नहीं रह गया है।
जी। हम्म।
अब हमारे इलेक्ट्रॉनिक माध्यम आ गए हैं और इस युग में हर आदमी को रेडी टू ईट, सब आदमी को मतलब बने बुनाए पके पकाए जी हाँ चाहिए।
जी, पका पकाए भोजन चाहिए, हाँ।
तो कोई लाइब्रेरी तक जाना और जाकर किताब को ढूंढना, इसमें अपना समय बर्बाद नहीं करना चाहता। एक अच्छी भी बात है कि जैसे हम लोग लाइब्रेरी साइंस जब पढ़ते थे तो उसमें होता था कि जैसे कोई भी पाठक आता है लाइब्रेरी में तो उसको उनके रिक्वायरमेंट तुरंत तुरंत मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो अब इस कमी को हमारे इंटरनेट ने पूरे पूरे तो कर दिया है, लेकिन जो किताब पढ़ने का जो अनुभव होता था, किताब पढ़ने के ज्ञान के जो स्थायित्व पना जो होता है वो किताब पढ़ने में बहुत ज्यादा होता था।
हम्म।
और इसके जब हम कारण के पर चर्चा करें तो मैं बहुत क्षमा चाहते हुए ये कहना चाहूंगा कि वर्तमान की जो शिक्षा पद्धति है, पढ़ाने की जो जो
हम्म। जी। शैली है,
पद्धति है उसमें बड़ी गिरावट आई है।
हम्म।
मुझे याद है कि हम लोग जिस स्कूल में पढ़ते थे वहाँ एकमात्र टीचर होते थे और ग्यारहवीं कक्षा के तीन क्लास के सभी बच्चों को एक बड़े प्रांगण में बिठा देते थे।
जी।
और स्वर्गीय हमारे उस शिक्षक अब रहे नहीं।
जी।
जब वो रानी पद्मावती की, की क्लास के जो पढ़ाते थे, जब उसके एक मतलब रानी पद्मावती की कहानी जब पढ़ाते थे तो उतने सैकड़ों बच्चे जो होते थे, जैसे जैसे भाव आता था हर बच्चे के चेहरे पे वो भाव दिखाई देता था।
हम्म।
मैं किसी को दोष नहीं देना चाहता, लेकिन अब की जो पढ़ाने की जो पद्धति है उसमें जो बचपन में बालपन में जो रुचि जगाने की जो प्रवृत्ति होती थी, शिक्षकों से जो हमको मिल जाता था, उसमें थोड़ी सी कमी आई है।
जी।
इस ओर ध्यान दिया जाना चाहिए। मतलब जिस तरीके से देखिए यहाँ चर्चा हो रही है पढ़ाई की, आ, क्लास की पढ़ाई तो जो है अपने अपने विषय के, जैसे साइंस वाले साइंस की पढ़ाई करते हैं, अन्य विषय वाले अन्य करते हैं, लेकिन वास्तविक पढ़ाई की जब हम बात करते हैं तो साहित्य की बात आती है।
जी। हम्म हम्म। जी। जी। हम्म।
विभिन्न प्रकार के साहित्य के पढ़ने की रुचि में कमी आई है।
जी।
और हमारे पूर्ववर्ती जो वक्ता ने अभी जो कहा कि क्या ऐसे साहित्य लिखे जा रहे हैं, हाँ, इस बात पर भी मैं सहमत हूँ।
हम्म। जी, बिल्कुल रचनात्मकता पे भी बात हम करेंगे और एक शिक्षक भी हमारे साथ हैं डॉक्टर गिरजा शंकर गौतम जी। तो हम आपसे जानना चाहते हैं सर कि जैसा कि सर ने कहा कि पढ़ाई की शैली भी बहुत महत्वपूर्ण हुआ करती थी। निश्चित रूप से जब हमने अपनी कक्षाओं में पढ़ाई की तो बचपन में पढ़ाई गई जो कविताएं हैं वो आज तक हमें कंठस्थ हैं और कुछ ना कुछ तो वो एक तरीका रहा होगा गुरुजी का कि किस तरह से उन्होंने हमें इस तरह से ढाल दिया कि वो आज तक हमें याद है। तो आपको क्या लगता है कि आजकल जो लिखी जा रही रचनाएं हैं क्या उसमें गेयता नहीं है, इस वजह से वो याद नहीं हो पा रही हैं, या उसे उस ढंग से नहीं पढ़ाया जा रहा है इसलिए लोगों की रुचि उसकी ओर कम हुई है?
जैसे साहित्य की बात अभी हो रही थी कि साहित्य की कक्षाओं में लोग बैठते थे और तल्लीन होकर के भाव विभार हो, भाव विभोर होकर के पढ़ते हैं, वो परंपरा अभी भी है।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन परंपरा में थोड़ा सा गिरावट ये आई है कि पुस्तकों को लेकर के जो पढ़ने की परंपरा है, कक्षा में लेकर के विद्यार्थी भी अब अपनी टेक्स्ट बुक लेकर के नहीं पहुंचते हैं और टीचर भी अपना पढ़ाना चाहते हैं, लेकिन उसमें जो गिरावट है वो मैं कहना चाहूँगा कि जो सामग्री उनको मिल रही है इंटरनेट के माध्यम से फिल्टर्ड नहीं है, इसलिए हमें पुस्तकों की ओर ही जाना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म।
और सर ने जो बात की, पॉपुलर साहित्य जो है हमारा, जो मनुष्य को मनुष्यता सिखाता है, बतलाता है, उसमें बहुत सारे जीवनी हो सकती हैं, बहुत सारे महापुरुष हो सकते हैं, या कक्षा में भी जो पढ़ाने की परंपरा है वो आ, कक्षा में परंपरा तो वैसी ही है, लेकिन चूंकि हम आधुनिक समय में आ गए हैं इसलिए हर साहित्य को पढ़ने का और पढ़ाने का अपना तरीका है।
जी। जी।
यदि कहानी पढ़ा रहे हैं तो उसको भी आ, पुराने पद्धति से भी पढ़ा सकते हैं और आजकल नए नए जो आ, प्रेजेंटेशन आ गए हैं, पीपीटी बना करके पढ़ाते हैं और उस माध्यम से भी बच्चे पढ़ रहे हैं।
डिजिटल प्लेटफॉर्म है, हाँ।
लेकिन फिर भी पढ़ने के साथ जो वो एक उसको आनंद के साथ पढ़ने की परंपरा है। उसमें साहित्य की जब हम बात करते हैं तो गार्जियन हो या टीचर्स हो, उनका जोर बच्चों के परसेंटेज पर जाता है और फिर उनके लिए कुछ उद्देश्य निश्चित कर दिए जाते हैं कि तुमको इस फील्ड में जाना है, इस फील्ड में जाना है, तो वो उन फील्ड की ओर डॉक्टर है, इंजीनियर की तरफ ज़्यादा भगते हैं।
जी।
साहित्य में वो उसको उस रूप में नहीं पढ़ते हैं जैसा महत्व या जैसा सभी विषयों को महत्व आज से एक दशक पहले मिलता रहा होगा, दो दशक पहले मिलता रहा होगा।
जी। जी, मतलब पाठ्यक्रम से, हाँ।
इसलिए अब कक्षाओं में थोड़ा सा गिरावट है।
जी, क्योंकि पाठ्यक्रम की किताबों पर ज़्यादा फोकस होता है, टीचर्स को भी एक समय सीमा के अंदर ही अपना कोर्स कंप्लीट करना है, उसे भी अपने पाठ्यक्रम को जल्दी समाप्त करना होता है, उस पर भी अलग तरह के दबाव होते हैं।
हाँ।
तो कहीं ना कहीं हमें पाठक के पढ़ने की रुचि में गिरावट नजर आती है।
हाँ, करियर के प्रति ज़्यादा श्रोता विद्यार्थी भी बढ़ रहे हैं, इसलिए वो उनको कुछ एक टीचर मेहनत करके जाता है, कोई नोट्स बनाता है, दो घंटे तीन घंटे वो पढ़ता है और एक घंटे के लेक्चर देने के बाद विद्यार्थी से फिर उम्मीद करता है कि विद्यार्थी उसको डिकोड करेगा और फिर घर में बैठ के घंटे दो घंटे उसको पढ़ेगा।
और जी, जी। जी। जी।
घंटे दो घंटे यदि पढ़ेगा तो उसको मेहनत करनी पड़ेगी, उसको ध्यान देना पड़ेगा और उसकी तरफ ध्यान न दे करके विद्यार्थी अभी वो इंटरनेट की सामग्री पर जाते हैं, उतनी मेहनत नहीं करते हैं।
हम्म। जी। जी, हर किसी को बहुत जल्दी स्वाद चख लेना है सफलता का, लेकिन उसके पीछे परिश्रम नहीं करना है।
हाँ।
अजय किरण अवस्थी जी, आपसे अगला सवाल मेरा ये है कि आ, देखा है हमने कि लोग जितनी रुचि अपने पठन पाठन की सामग्री में लेते हैं, खासतौर पर पाठ्यक्रम की सामग्रियों में, उतनी रुचि अन्य किताबों में नहीं होती। जितनी भीड़ हमें अन्य कार्यक्रमों में नजर आती है उतनी किताबों के विमोचन में नहीं होती, जितने भीड़ हमें अन्य स्टॉलों में नजर आती है उतनी किताब के स्टॉलों में नहीं होती। तो इसकी वजह आपको क्या लगती है?
इसका मुख्य कारण है कि एक तो अंग्रेजी का वर्चस्व, दूसरा हिंदी साहित्य को बहुत ही ज़्यादा उपेक्षित किया गया है।
हम्म। हम्म।
आज करियर ओरिएंटेड पाठ्यक्रम है।
जी।
किसी भी विद्यार्थी को आप देखें, अंग्रेजी मीडियम के स्कूल में जाना चाहता है, हर पालक चाहता है कि उसका बच्चा अंग्रेजी मीडियम में पढ़े।
जी।
हिंदी के सत्तर अठहत्तर को बच्चा नहीं जानता तो हिंदी साहित्य को क्या पढ़ेगा। सबसे ज़्यादा उपेक्षित हुआ है हिंदी साहित्य।
हम्म।
और आप अंग्रेजी के लेखक कालमकार को देखिए, उनका पारिश्रमिक इतने ऊंचे दर्जे का है। आज भी विश्व स्तरीय कालमकार, स्तंभकार, लेखक जो अंग्रेजी के हैं, उन्हें जो कमाई है, हिंदी के लेखक को जीरो भी नहीं है।
हम्म। जी।
हिंदी के लेखक की किताब आखिर बिके कहाँ?
हम्म।
सारे स्तर पर शिक्षा की आज अंग्रेजी छाई हुई है। दूसरा करियर ओरिएंटेड है, बच्चों को कैसे करियर उनका सॉलिड हो जाए, अच्छा हो जाए, तो हिंदी साहित्य इतना धूमिल हो गया है।
हम्म।
और तीसरी बात यह कि रचनात्मकता की गुणवत्ता में बहुत गिरावट आई, क्योंकि वो पीढ़ी ही तैयार हो रही है उस तरह की जिसे साहित्य का संस्कार ही नहीं मिल रहा है।
हम्म।
महादेवी वर्मा जी, सुभद्रा कुमारी चौहान जी, निराला जी, इनको हम पढ़ते पढ़ते आज उम्र दराज हो गए, लेकिन उसके बाद के साहित्यकार का किसी का नाम नहीं आता।
हम्म। जी।
क्यों नहीं आता?
इस कारण कि हमने बच्चों को हिंदी और हिंदी साहित्य से बहुत दूर कर दिया है। अंग्रेजी माध्यम की पढ़ाई हो रही है, बच्चों की रुचि इसलिए घट गई। दूसरा, Social media और इलेक्ट्रॉनिक जो जगत है उसके बेहिसाब इंफॉर्मेशन बच्चों को मिल रहे हैं, मनोरंजन के एक से एक साधन मिल रहे हैं।
हम्म।
वो आपके साहित्य को पढ़ के बोझिल होना ही नहीं चाहता।
जी।
प्रेरक साहित्य, मोटिवेशन करने वाले लिटरेचर जो है वो बच्चों को माँ बाप संस्कार में देते थे, लेकिन आज बच्चे के पास इतने ज़्यादा साधन है।
हम्म।
मेरे एक मित्र हैं, प्रोफेसर हैं, वो कहते हैं, अपनी पीड़ा बताते हैं कि जब मैं कॉलेज में पढ़ाता हूँ तो छात्र गूगल से ढूंढ लेते हैं मेरे सब्जेक्ट को और क्रॉस करते हैं कि सर आप यहाँ पे गलत बता रहे हैं।
हम्म। पढ़ाने के पहले, जी।
तो बच्चे टीचर को टोक रहे हैं कि आप गलत बता रहे हैं।
हम्म।
ये है गूगल बाबा का खेल।
जी।
तो इस तरह से लेखन में बहुत ज़्यादा अंतर आया है, उदासीनता आई है।
जी। हम्म, तो अब हम जानना चाहेंगे बीरभान साहू जी की तरफ रुख कर लेते हैं, फिर आपकी तरफ रुख करेंगे गिरिजा जी। बीरभान साहू जी, आपसे हम जानना चाहेंगे कि जब हम बात कर रहे हैं पढ़ने पढ़ाने की रुचि की, तो एक सवाल ये भी उठता है कि इतने सारे कंटेंट हमें डिजिटल फॉर्म में उपलब्ध हैं, कम समय पे मिल जाता है, तो लाइब्रेरी क्यों चले जाएं? और यदि किताबों की यदि हम बात करें तो किताबों की ओर रुझान सिर्फ उनका है जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अपने आप को सही प्रूफ करने के लिए हमें तथ्यों को एक सही प्रामाणिकता की आवश्यकता होगी और वहां पर किताबें ही काम आएंगी, इसलिए वो उस तरफ रुझान उनका दिखता है। पर बच्चों का रुझान किताबों की तरफ कम हुआ है। क्या आपको ये लगता है कि किताब पढ़ने की परंपरा कक्षाओं में, खासतौर पर स्कूलों में अब उस तरह से नहीं रही जैसे पहले हुआ करती थी, इस वजह से किताबों के प्रति रुचि कम हुई है?
हाँ, बहुत हद तक आप सही कह रही हैं आकांक्षा जी। आप पढ़ने के जो पढ़, मास्टरों के जो शिक्षकों का जो ये है, उनकी मजबूरी है कि उनको टारगेट दिया जाता है कि आपको इतना पढ़ाई कराना है।
हम्म। जी।
और पहले जैसे जिस तरीके से कोर्स निर्धारित होता था वो एकदम सरल से कठिन की ओर बढ़ते थे, लेकिन अब हम कॉम्पिटिटिव युग में आ गए हैं और हम लोग हर माँ बाप की, की ये चाहत होती है कि उनका बच्चा जितने से जितने ज्यादा जा, हो सके अंग्रेजी को जाने, मतलब इंग्लिश ओरिएंटेड जो शिक्षा है, हम हर हर माँ बाप, हम लोग भले स्वीकारे न स्वीकारे, हिंदी मीडियम के स्कूल यानी कि सरकारी अस्पताल की तरह हो गया है।
हम्म। जी। हम्म। जानकारी ले लें। हम्म। जी। जी।
हमको नौकरी तो चाहिए सरकारी स्कूल में, लेकिन अपने ही बच्चे को टीचर तक नहीं पढ़ाते।
हम्म।
तो ये दोहरी जो मानसिकता है इसको हमको हटाना पड़ेगा। और हम लोग क्या पुराने समय के जो टीचर या पुराने समय के लोग जो उसी सरकारी स्कूल में पढ़ते थे और उस समय के गुरुजी लोग इतने बड़े बड़े डिग्रीधारी नहीं होते थे, क्या उनके पढ़ाए विद्यार्थी इतने कमजोर थे?
हम्म। हम्म।
नहीं ना। तो हमको पुनः विचार करना पड़ेगा कि हम लोग जो भागम भाग की जो वो जो अनावश्यक रूप से भाग दौड़ कर रहे हैं, कि जॉब ओरिएंटेड एजुकेशन को जब तक हम लोग अवॉइड नहीं करेंगे, जब तक उसको सिखा ये छोड़ेंगे नहीं, तो साहित्य की ओर कैसे हम लोग बढ़ पाएंगे?
हम्म। जी। हम्म। जी।
साहित्य एक अलग चीज है, साहित्य भाव से जुड़ा चीज है, और हम लोग के जो शिक्षा नीति में भाव का अभाव दिखाई देता है।
हम्म। जी।
तो इसको हमको बहुत गंभीरता से हमारे जो शिक्षाविद लोग हैं, जब कार्यक्रम का जो करिकुलम तैयार करते हैं, जब मतलब अपना कोर्स तैयार करते हैं, पाठ्यक्रम तैयार करते हैं, उस समय बहुत गंभीरता से इस विचार को इसमें शामिल किया जाना चाहिए कि हमारे कोर्स में केवल और केवल पैसे कमाई का साधन न बनाया जाए।
हम्म। पाठ्यक्रम का, जी। जी। हम्म।
साहित्य इंसान में भाव जगाता है, इन भाव को भी समाहित किया जाना चाहिए।
जी। जी बिल्कुल, भाव से अभाव की तरफ हम ना बढ़ें, उस भाव को हमेशा अपने मन में जीवंत रखें, ये हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। गिरजा शंकर गौतम जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे, हम आपका व्यू जानना चाहेंगे।
साहू जी ने काफ़ी कुछ मेरी बातों को अपने में समेट लिया है, लेकिन दो तीन चीज़ें हैं।
जी।
एक तो बच्चों के यदि कैरियर बन जाता है तो इसके बाद वो मनोरंजन के लिए भी साहित्य की ओर नहीं आते हैं, वो अन्य साधनों की ओर जाते हैं।
हम्म। जी।
मुझे लगता है वहाँ पर जो हमारा प्रेरक साहित्य है या जो हमारा सांस्कृतिक साहित्य है उससे उनको जुड़ना चाहिए।
हम्म। जी।
दूसरा ये कि सर ने जो कहा कि किसी एक फील्ड के लिए फोकस ना हो करके सभी को महत्व दिया जाना चाहिए।
हम्म।
पुस्तकों को भी महत्व कम मिल रहा है और लाइब्रेरियन को भी कम महत्व मिल रहा है, जबकि वो पूरी ग्रंथालय को केवल वो पुस्तकों को समेटता नहीं है। आप एक बार बोलेंगे कि ये पुस्तक चाहिए, ग्रंथाल ग्रंथपाल महोदय सीधे उस पुस्तक को आपके सामने उपस्थित करते हैं, तो उनको भी एक एक पुस्तक की जानकारी होती है किस रैक में कहाँ पर हमने रखी और किसमें क्या कंटेंट है।
हम्म। जी।
यदि आप बोलते हैं कि इस विषय से संबंधित चाहिए तो भी उपलब्ध करवाते हैं।
हम्म।
हमको यदि विद्यार्थियों को सूचना से हटा करके ज्ञान की ओर लाना है तो विद्यार्थियों में पठन पाठन की रुचि लाना पड़ेगा।
हम्म। जी।
जब उनमें पठन पाठन की रुचि आएगी तभी वो डेप्थ ऑफ नॉलेज में जाएंगे। और ये हम पुस्तकों को जब तक हाथ में लेकर के नहीं पढ़ेंगे तब तक संभव नहीं होता है।
हम्म।
यदि हम मोबाइल के माध्यम से पुस्तक तक पहुंचते हैं तो हम पाठक ना होकर के उपभोक्ता होते हैं, जहाँ पर हमको तमाम जो चीज़ें उसमें और जो होती हैं अनफिल्टर्ड चीज़ें होती हैं, उनकी तरफ हमारा ध्यान जाता है और पीडीएफ में होने के बावजूद वह पढ़ने का आनंद नहीं होता है। हम उसको अंडरलाइन नहीं कर सकते हैं, हम उसके पहले पेज से अंतिम पेज पर सीधे नहीं पलट सकते हैं।
जी।
इसलिए पुस्तक की संस्कृति को दोबारा लाना चाहिए। और जो अच्छे विद्यार्थी यदि वो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो बगैर पुस्तकों के नहीं हैं।
हम्म। जी बिल्कुल।
हमारी बीच की पीढ़ी है जो इस भाव को, इस इस चीज़ को समझ नहीं पा रही है और वो सोचते हैं कि हमको सारी चीज़ें गूगल में मिल जाएंगी, लेकिन गूगल के प्रश्न अंततः हमारे पास ही आते हैं कि क्या ये सही है गूगल में, और फिर हम कहते हैं कि ये तो गूगल में सही नहीं है, फिर उनको पुस्तकों की ओर आना पड़ता है।
जी। हम्म। गलत है। हम्म। जी।
अभी भी संदर्भ और आधार हमारी पुस्तकें ही हैं और ज्ञान का विस्तार करना है तो पुस्तकों की ओर हमें जाना पड़ेगा। एक लेखक बड़े महत्व अपने जीवन के अनुभवों को उसमें लिखता है और वो सीधे सीधे पाठक तक पहुंचना चाहिए।
हम्म।
उसमें एक आलोचक की भी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है जो रचनाकार के किए हुए काम को हमारे सामने लाता है। उसकी अभी कमी पुस्तकों में महत्वपूर्ण है, जिसकी अभी हम लोगों ने चर्चा नहीं की।
जी। जी, और सर जैसा कि आपने कहा कि किताबों को पढ़ना, हाथ में लेकर पढ़ने का सुख अलग ही है। निश्चित रूप से जब हम उसकी फ़ोटोकॉपी भी कराते हैं ना, तो वो खुशबू नहीं आती, वो शब्द नहीं महकते और वो आनंद नहीं आता किताबों को पढ़ने का। और अजय किरण जी, आपसे जानना चाहेंगे कि इमला लिखने का भी एक दौर हुआ करता था, छात्रों को इमला लिखने दिया जाता था, फिर किताब पर रखकर खुद ही अवलोकन करते थे छात्र, इससे उनका शब्द ज्ञान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था, शब्दकोश बहुत समृद्ध हुआ करता था। आज के समय में ये स्थितियां बदल गई हैं। हमने स्कूल में लाइब्रेरी पीरियड रखे हैं, लेकिन हम कभी जाकर वहां पर मॉनिटरिंग नहीं करते कि लाइब्रेरी पीरियड में वास्तव में बच्चा लाइब्रेरी में पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा है, ये उसका समय का सदुपयोग कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ऐसे में शिक्षकों की क्या भूमिका होगी?
आकांक्षा जी, एक तो क्या होना चाहिए ये आदर्श वाली बात हो गई है कि ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, ये होना चाहिए।
हम्म। जी।
क्या हो रहा है इस पर विचार करें आप।
जी बताइए।
विश्व स्तरीय सूचना के माध्यम खुल गए हैं पूरी तरह से, कोई बंदिश है क्या बताइए मुझे।
हम्म। हम्म।
आज मैं एक मिनट में बैठ के अमेरिका की लाइब्रेरी में जा सकता हूँ, इंग्लैंड की ऑक्सफोर्ड की लाइब्रेरी में जा सकता हूँ, वहाँ की किताब मैं पढ़ सकता हूँ।
हम्म।
ऐसी उपलब्धता मेरे पास विश्व स्तरीय है।
जी।
अब हो क्या रहा है और होना क्या चाहिए, इसमें बहुत डिफरेंस है।
हम्म।
हो ये रहा है कि सूचना के माध्यम बहुत प्रबल और बढ़ गए हैं, हर क्षण व्यक्ति को हजारों तरफ से सूचनाएं मिल रही हैं। इसमें कोई शक नहीं कि किताबों का आनंद ही अलग है।
हम्म।
आज एक मोबाइल को हाथ में रखा हुआ छात्र दस घंटे रखता है तो उसके हाथ में प्रॉब्लम होने लगती है, अंगूठे और उंगलियों में दर्द होने लगता है।
हम्म।
लेकिन कभी किताबों को लेकर पढ़ने से ऐसी शिकायत नहीं आई। किताबों का अलग रस है, किताबें बहुत महत्वपूर्ण हैं, किताबें देवतुल्य हैं।
हम्म।
सवाल यह है कि हो क्या रहा है, इसको स्वीकार करके उसका समाधान ढूंढना पड़ेगा।
हम्म।
होना क्या चाहिए ये तो दस बातें लोग कर सकते हैं कि ये होना चाहिए, वो होना, आदर्शवादी बातें हजार लोग कर सकते हैं।
जी। हम्म। तो आपके हिसाब से क्या मत है, कैसे हम लोग पाठकों को पढ़ने के लिए प्रेरित करेंगे?
हो ये रहा है, सिर्फ इस बात को समझना पड़ेगा कि जो चुनौतियां सामने डिजिटल की आ रही हैं, आज YouTube महासागर बन गया है, आपको ऑडिबल फॉर्म में लाना पड़ेगा लिटरेचर को।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज बड़े बड़े साहित्य ऑडिबल फॉर्म में आ रहे हैं। लोगों को लिसनिंग की आदत डालनी पड़ेगी, तब वो जो विज़न है वो कम होगा, सुनेंगे लोग और प्रेरित होंगे।
जी।
सबसे बड़ी बात कि हमको उसी स्तर पर लड़ाई करनी पड़ेगी कि शॉर्ट रील्स बना करके साहित्य के महत्व को बताना पड़ेगा कि देखो ऐसी ऐसी बातें लिखी गई हैं, तब वो छात्र क्लिक करके जाएगा उस साइट में और वहाँ जाके उसकी गंभीरता को समझेगा।
हम्म। जी। जी, आपको लगता है कि शब्द वो माध्यम हो सकते हैं, ऑडियो फॉर्म जो है वो माध्यम हो सकता है जो किताबों की तरफ फिर से रुख कर सकता है पाठकों का।
माध्यम हो सकता है, बिल्कुल रुक कर सकता है। जी।
और ऑडियो के फॉर्म से जुड़े हुए डॉक्टर गिरिजाशंकर गौतम जी रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय से हमारे साथ हैं और आ, हमारे साथ जुड़े हुए बीरभान साहू जी जो कि ऑडियो माध्यम से। तो आपसे चलते चलते हम जानना चाहेंगे बीरभान जी कि आ, आपका क्या मत है, क्या ऑडियो माध्यम वास्तव में आ, इसके लिए प्रेरित कर सकता है पाठकों को?
ज्ञान के लिए किसी भी माध्यम हो, सभी प्रेरक हो सकते हैं।
हम्म।
और मैं मैं चूंकि ये कार्यक्रम को संपन्न करने का समय आ चुका है, तो मैं इस कार्यक्रम के माध्यम से एक अनुरोध करना चाहूंगा कि पचहत्तर साल के करीब करीब हम लोग इस देश को स्वतंत्र हुए हो गए हैं और अभी तक के उनतीस तीस राज्य बन चुके हैं, लेकिन बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है कि अभी तक बड़ी मुश्किल से 19 राज्यों में लाइब्रेरी अधिनियम लागू हो सका है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
क्या है, लाइब्रेरी अधिनियम लागू होने से, ग्रंथालय अधिनियम लागू होने से एक सरकार के लिए बाध्यता होती कि निचले स्तर तक कैसे शिक्षक लाइब्रेरी को पहुंचाया जाए, किताबों को पहुंचाया जाए।
जी।
कई बार क्या होता है कि जब कोई चीज उपलब्ध नहीं होता, चाहे किसी के कारण से हो, चाहे आर्थिक कारण से हो, चाहे अन्य किसी भी कारण से हो, तो फिर धीरे धीरे रुचि में गिरावट आती है।
हम्म।
तो सरकार से मेरा इस कार्यक्रम के माध्यम से निवेदन है कि ग्रंथालय अधिनियम यदि हाँ chhattisgarh में 2006 में लागू हो चुका है, पर जिस कड़ाई के साथ उसको लागू किया जाना चाहिए, क्योंकि लोगों को जन जन तक किताबों को पहुंचाने के लिए किताबों के माध्यम को, चाहे अभी टेक्निकल माध्यम हो, चाहे कोई भी माध्यम, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम हो, किसी भी माध्यम को पहुंचाने के लिए सरकार को थोड़ी सी इस ओर आगे आना चाहिए, दिखाना चाहिए, कड़ाई दिखाना चाहिए।
जी। हम्म। जी। हम्म। कड़ाई दिखानी होगी। जी। आप तीनों ही मेहमानों का जी बहुत बहुत शुक्रिया इतनी महत्वपूर्ण चर्चा में शामिल होने के लिए। किताबें महकती हैं खुशबुओं की तरह जब वो हमारे हाथ में होती हैं, शब्द मुस्कुराते हैं जब वो हमारी निगाहों में होते हैं, और शब्द बोल उठते हैं तब जब किताब से निकली हुई बातें हमारे मुख से निकलती हैं। आप तीनों ही मेहमानों का शुक्रिया इस महत्वपूर्ण चर्चा में शामिल होने के लिए। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि किताबों के प्रति यदि आपका थोड़ा भी रुझान कम हुआ तो आज की इस चर्चा के बाद आप किताबों को पलट कर ज़रूर देखेंगे और किताब की तरफ अपना रुझान ज़रूर दिखाएंगे। किसी और विषय के साथ होगी आपसे मुलाकात, तब तक कीजिए थोड़ी सी प्रतीक्षा, थोड़ा सा इंतजार। नमस्कार।